Hi friends, मैं Pavinder Khari. फ्रेंड्स, आज की हमारी गेम जिनकी वीडियो रिकमेंडेशन है उनकी आईडी है A J S underscore lab और उन्होंने जिस गेम के ऊपर मुझसे वीडियो बनाने के लिए कहा है फ्रेंड्स, वो गेम है सन 2024, मतलब इसी साल की Prague Masters में। यहाँ थर्ड राउंड में मुकाबला हुआ था रमेश बाबू Praggnanandhaa और Richard Rapport के बीच में। दोनों के खिलाड़ी बाकी में लाजवाब है और रापोर्ट को तो मौका देना मतलब अपनी जान को आफत बुलाना है। क्या यहाँ d4 के साथ ही Praggnanandhaa ने शुरू किया, नाइट एफ सिक्स का रिप्लाई यहाँ रापोर्ट ने दिया, सी फोर हुआ, G six, knight C three, bishop G seven, E four, D six, H three और इसके बाद यहाँ रापोर्ट का आया कैसल, बिशप आया ई थ्री स्क्वायर पर, then night C six, तो डी फाइव, नाइट को अनस्टेबल रखो, ये गया ई फाइव स्क्वायर पर। Not exactly कोई इशू नहीं है, लेकिन नाइट को अग्रेसिव स्क्वायर्स पर प्लेस रहने ही नहीं देना Praggnanandhaa को। यहाँ उन्होंने अपने एफ पॉन को आगे पुश कर दिया, दोबारा नाइट पर अटैक बनाया, बेचारा नाइट गया डी सेवन स्क्वायर पर। और डेवलपमेंट में अब थोड़ा बहुत प्रॉब्लम तो ब्लैक को ज़्यादा दिखने में लग रही है, लेकिन हाँ वाइट का पॉन स्ट्रक्चर आगे बहुत जा चुका है, लेकिन थोड़ा सा आउट ऑफ कंट्रोल ना हो जाए, मतलब बैकवर्ड पॉन्स की पोजीशन ज़्यादा स्ट्रांग ना बन जाए। Knight at G goes to E two यहाँ पहले वाइट ने किया, then हुआ सी सिक्स और उसके बाद यही नाइट गया जी थ्री स्क्वायर पर, नाइट ई एट, then bishop आया ई टू स्क्वायर पर। खैर नाइट का ई एट स्क्वायर पर जाना मेरे ख्याल से एफ पॉन पुश इनिशिएट करवाता है, लेकिन उससे पहले ब्लैक ने यानी रापोर्ट ने अपने ई पॉन को आगे पुश किया। D takes E six, F takes E six, ठीक है, एफ फाइल ओपन हो चुकी है, कैसल करने का समय तो आ चुका है और मेरे ख्याल से कर लेना चाहिए था Praggnanandhaa को, लेकिन Praggnanandhaa बिल्कुल दूसरे मूड में है। उन्होंने यहाँ पहले किया एच फोर और फ्रेंड्स एच फोर होने के बाद आगे क्या होने वाला है ये बताने की ज़रूरत नहीं है। बिशप एफ सिक्स ये रापोर्ट ने खेला है और डायरेक्टली उसी पॉन को चैलेंज किया है, लेकिन यहाँ Praggnanandhaa ने कहा कि ठीक है आप लो उस पॉन को लेना है, मैं अपने बिशप को मूव करूंगा डी थ्री स्क्वायर पर। फ्रेंड्स ये मूव बहुत इंटरेस्टिंग हो जाता है, बिल्कुल यहाँ ये फ्री पॉन नजर आ रहा है, उल्टा नाइट पर अटैक बन रहा है जो कि चेक के साथ होगा, मतलब पहला मूव खेलने के लिए यहाँ वाइट ही प्रेशर में रहेगा। आ, लेकिन फिर भी उसके बावजूद अगर Praggnanandhaa ने रिस्क लिया है तो किस आधार पर लिया होगा, मेरे हिसाब से यहाँ ये एफ पॉन ही आगे पुश होगा, तभी गेम को आगे बढ़ा जा सकता है। खैर यहाँ अगर ब्लैक बिशप टेक्स एच फोर कर ले तो प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि ऑब्वियस है, अच्छा हाँ क्वीन जाएगी ना सीधा एच फोर स्क्वायर पर और उसके बाद ये एफ पॉन भी आगे पुश होगा और खतरा कहाँ है वो भी नजर आ रहा होगा। बिशप टेक्स जी थ्री चेक करके क्वीन को चलो हटाना हटवा लिया जाएगा, क्वीन टेक्स जी थ्री होने के बाद पॉन तो बच जाएगा, लेकिन हाँ एफ पॉन पुश रहने वाला है। और मेरे ख्याल से वाइट इसके बाद लॉन्ग साइड कैसल करके दोनों रुक्स को बिल्कुल सही स्क्वायर पर लेकर आएगा गेम में प्रेशर बनाने के लिए। लेकिन चलते हैं यहाँ गेम पर। रापोर्ट ने भी जल्दबाजी नहीं की उस एक अननेसेसरी फिलहाल वाले अननेसेसरी पॉन को लेने की। उन्होंने अपने नाइट को सी फाइव स्क्वायर पर प्लेस किया और यहाँ बिशप को प्रेशर में रखने की कोशिश की।
आ, क्या कहते हैं, क्या नाइट को एलिमिनेट कर देना चाहिए था? बिशप टेक सी फाइव मुझे ठीक लगता है। यहाँ से चलिए अगर हम इस गेम को आगे बढ़ाते हैं तो ऑब्वियस है, अरे बड़ा अच्छा स्ट्रक्चर बन जाएगा यहाँ तो। देखते हैं bishop takes C three check करने के बाद बी टेक सी थ्री होगा, उसके बाद डी टेक सी फाइव, चार पॉन एक ही फाइल में आ जाएंगे। चलिए ये तो हुआ सिर्फ मजे की बात। यहाँ खेला गया bishop C two, keep it simple, अपने बिशप को अभी एक्सचेंज नहीं करना है। और अब यहाँ इस पॉइंट पर रापोर्ट ने अपनी क्वीन को ए फाइव स्क्वायर पर प्लेस किया और एग्जैक्टली बिल्कुल प्रेशर है यहाँ पर। वैसे अगर ये क्वीन मान लेते हैं बी सिक्स स्क्वायर पर जाती है तो भी एक खतरा था, लेकिन वो बाद की बात है। लेकिन क्वीन डी टू, चलिए ये डिफेंस भी सही है, यहाँ सी थ्री स्क्वायर पर बचाव करना ज़्यादा ज़रूरी है। तो क्वीन बी फोर और यहाँ अब बी टू पॉन पर अटैक बना, फाइनली उसी पॉन पर अटैक बनना भी था, लेकिन इसका डिफेंस करने के लिए Praggnanandhaa ने सीधा कैसल कर लिया है और अब वो बिल्कुल फ्री है फर्दर अटैक लगाने के लिए। लेकिन क्या रापोर्ट उस अटैक को लगने देंगे, क्वेश्चन ये है। क्वीन टेक सी फोर, एक पॉन तो मिल गया है यहाँ रापोर्ट को। देन हुआ एच फाइव, Praggnanandhaa ने अपनी प्लानिंग के साथ काम किया। ई फाइव, ओके, अगले मूव में ये पॉन एक कदम और आगे पुश होकर नाइट पर प्रेशर बना सकता है, लेकिन उससे पहले E five, D takes E five, bishop takes C five, queen takes C five. Friends काफ़ी इंटरेस्टिंग हो जाता है यहाँ से ये गेम। दो पॉइंट्स डाउन है मेरे ख्याल से वाइट यहाँ, अगर मैं कैलकुलेशन में गलती नहीं कर रहा है। लेकिन यहाँ नाइट ई फोर और यहाँ क्वीन और बिशप दोनों प्रेशर में है। क्वीन गई ई सेवन स्क्वायर पर, knight takes F six check, queen takes F six. Friends यहाँ बहुत कुछ हो सकता था, नाइट टेक्स एफ सिक्स भी था। मुझे ये ऑप्शन ज़्यादा बेटर लग रही है, मैं भी बताता हूँ क्यों। क्योंकि ऐसा होने के बाद सबसे पहले यहाँ पर ये पॉन ही लेना पड़ता, एच टेक्स जी सिक्स ही होता, ई टेक्स एफ फोर और ठीक है क्वीन टेक्स एफ फोर, इस तरह से गेम आगे बढ़ती। लेकिन क्वीन टेक्स एफ सिक्स करने के बाद मेरे मुझे यहाँ ये नाइट मैन्यूवर क्लियर कट बहुत अच्छा नज़र आ रहा है। इस पॉइंट पर एफ टेक्स जी फाइव कर लेना चाहिए था फ्रेंड्स। ये इस गेम में वो मूव है जो Praggnanandhaa को काफ़ी कॉस्ट करने वाला है। ये पॉन यहाँ एलिमिनेट कर देना चाहिए था, क्वीन टेक्स सी फाइव होता, उसके बाद H takes G six further, फिर ये गेम Praggnanandhaa ने काफ़ी अच्छा प्रेशर बना रखा है यहाँ पर, बहुत अच्छी लीड में होते हैं यहाँ से। खैर फ्रॉम here यहाँ इस पॉइंट पर जी पॉन को आगे पुश किया फ्रेंड्स, ये बहुत ही क्वेश्चनेबल मूव है। E takes F four, H takes G six, आपने यहाँ इस पॉन को क्यों जाने दिया अपने हाथ से? एच टेक्स जी सिक्स हुआ तो है ही, लेकिन H F takes G three, और यहाँ कम से कम एक पासर चाहे वो वीक है लेकिन थर्ड रैंक में पहुंच चुका है, तो वाइट का मतलब वाइट की थोड़ी एनर्जी यहीं इसी पॉन पर लगने वाली है। शायद Praggnanandhaa के दिमाग में रहा होगा कि नाइट मैन्यूवर करूंगा और उसके बाद यहाँ प्रेशर बना लूंगा पॉन पर। खैर जो भी हो, मूव है फिलहाल Praggnanandhaa का। उन्होंने यहाँ रुक टेक्स एच सेवन करना चाहिए था, सेवन्थ रैंक में अपने रुक को पहुंचाने की कोशिश करनी चाहिए थी और फर्दर उसके बाद अपने रुक्स को एच फाइल में लगाकर गेम को आगे बढ़ाने की कोशिश करनी चाहिए थी। इनफैक्ट यहाँ जी पॉन आगे पुश हो सकता था, खैर वो हुआ नहीं। यहाँ पहले खेला गया जी सेवन। फ्रेंड्स ये थोड़ा इंटरेस्टिंग मूव हो जाता है आखिर ये। अब ये पॉन सेक्रीफाइस है एग्जैक्टली किस आधार पर खेला गया है, क्योंकि बिशप की चेक और रुक का बिल्कुल आपको नजर आ गया होगा। तो यहाँ इस पॉइंट पर अब ब्लैक के पास क्या क्या ऑप्शंस है। नाइट एक्स जी सेवन की जो लोग ऑप्शन सोच रहे हैं तो मेरा मानना है कि यहाँ बहुत रिस्की है। क्यों? Bishop takes H seven check होगा, उसके बाद अगर आप किंग को ठीक है एच एट स्क्वायर पर लेकर जाते हैं तो अपनी तरह की समस्याएं खड़ी होती हैं वहाँ पर। खैर यहाँ मान लेते हैं किंग एफ सेवन स्क्वायर पर जाता है, लेकिन उसके बाद होगा नाइट ई फोर और अगले पहले तो क्वीन और उसके बाद ये चेक भी नजर आ गई होगी। क्वीन को हटा लेंगे, then rook at D goes to F one, वो भी चेक के साथ होगा। किंग को ई सेवन स्क्वायर पर जाना होगा, काफ़ी कुछ एक्टिव हो चुका होगा। देन उसके बाद rook takes F eight, king takes F eight होने के बाद अब क्या करें, अब कर लेते हैं क्वीन से चेक। नाइट बीच में, अरे नाइट तो बीच में लगने का कोई बनता नहीं है। यहाँ फिर खेला जाएगा रुक एफ वन चेक, दूसरे रुक से चेक आएगी, बस गेम में बचेगा ही क्या। लेकिन दूसरी ऑप्शन भी है, ज़रूरी थोड़ी ना है कि नाइट से ही लिया जाए, यहाँ क्वीन से भी तो लिया जा सकता है। एक बार क्वीन के ऑप्शन को मैं ज़रूर देखना चाहूँगा। क्वीन टेक्स जी सेवन अगर यहाँ से होता है तो क्या होगा, क्योंकि bishop takes H seven check तो होगा ही होगा। इस बार किंग को एच एट स्क्वायर पर रख देते हैं और सीक्वेंस को देखने की कोशिश करते हैं क्या होगा। फिर यहाँ खेला जाएगा rook at D goes to G one और यहाँ इस पॉन पर बिल्कुल एग्जैक्टली प्रेशर बनाना भी ज़रूरी है। रुक एफ सिक्स जैसा मूव अगर खेला भी गया, अरे अगर रुक हटाते हैं तो फिर नाइट हैंगिंग हो जाता है। बिशप से चेक, डिस्कवर्ड चेक तो आएगी ही आएगी। किंग को पहुंचा देते हैं जी एट स्क्वायर पर, देन नाइट एलिमिनेट हो जाता है। खैर चलते हैं यहाँ गेम पर। यहाँ बहुत सोच समझ कर रापोर्ट ने किया रुक एफ सेवन। ठीक है, पॉन कहाँ जाने वाला, उल्टा डिफेंस ही करेगा, पड़ा रहने दो उसको वहाँ पर। देन हुआ रुक टेक्स एच सेवन और फ्रेंड्स रुक टेक्स एच सेवन किया तो सही, और अब खतरे की घंटी यहाँ पर रापोर्ट के लिए क्लियरली बच चुकी है। बस Praggnanandhaa को अब करना क्या है, अपने दूसरे रुक को एच वन स्क्वायर पर ले जाकर ये चेकमेटिंग थ्रेट्स देनी है। चेकमेटिंग थ्रेट या चेकमेट ही हो जाएगी। इस पॉइंट पर फॉर रापोर्ट यहाँ नाइट टेक्स जी सेवन शायद कर लेना चाहिए। अगर यहाँ से चलिए इस गेम को थोड़ा सा आगे बढ़ा के देख लेते हैं। नाइट से दे देते हैं एक क्वीन पर अटैक बना देते हैं, queen F four, queen exchange हो जाएगा, नहीं तो क्वीन एक्टिवेट होते ही कहाँ पहुंचेगा ये क्लियर है चेकमेट करने भर के लिए।
खैर queen takes F four, rook takes F four, then क्या करें, अच्छा नाइट टेक्स जी थ्री हो जाएगा, बिल्कुल सही है। यहाँ से ये गेम इक्वल हो जाती है अगर नाइट टेक्स जी सेवन रापोर्ट यहाँ करते हैं, लेकिन रापोर्ट ने ठीक है गेम खेला, उन्होंने ई पॉन को आगे पुश किया, दैट्स गुड। और अब इस पॉइंट पर फ्रेंड्स Praggnanandhaa को यहाँ जैसा मैंने कहा कि अपने रुक को एच वन स्क्वायर पर लेकर जाना था, कोई नहीं था इस गेम को रोकने वाला, पर रापोर्ट कुछ नहीं कर पाते। क्वीन मूव कर लेते हैं, कनेक्शन की कोशिश कर लो, जो मर्जी कर लो, रुक एच एट चेक होगा, king takes G seven, then rook H seven check होगा, किंग को फाइनली ऐसे स्क्वायर पर जाना पड़ेगा जो कन्वीनियंट तो बिल्कुल नहीं होगा। नाइट से चेक दे देते हैं, उसके बाद हो जाएगा किंग ई सेवन कर लेते हैं। वैसे हालांकि नाइट मिल सकता था अच्छा वाला, वो भी था यहाँ पर। खैर rook takes E eight check, okay, अरे फंस गया ना गेम। किंग टेक्स ई एट होने के बाद knight D six check for king, king and rook, king D eight, then knight takes. खैर बहुत अच्छा गेम था यहाँ इस पॉइंट से, लेकिन इस गेम का सबसे बड़ा ब्लंडर Praggnanandhaa ने किया। अब उन्होंने अपने रुक्स की बैटरी तैयार नहीं की और उन्होंने इस गेम को अपने हाथ से निकाल दिया। यहाँ उन्होंने किया रुक एच एट चेक, गलत मूव था, क्यों? बहुत छोटे लालच के लिए। किंग टेक्स जी सेवन हुआ, उन्हें लगा कि यार नाइट फ्री मिल रहा है, इसे लो पहले तो रुक टेक्स सी एट। चलिए यहाँ तक भी ठीक है, लेकिन जैसा मैंने कहा कि प्रॉब्लम कहाँ है, प्रॉब्लम है इस जी थ्री स्क्वायर पर रखे हुए पॉन के साथ। क्वीन एफ फोर, क्वीन को फाइनली पिन कर दिया है, कनेक्शंस करनी ही पड़ेगी। I don't think rook connect करने का मौका यहाँ दिया जाएगा। यहाँ रुक एच वन अब जाकर किया, ये अब क्वेश्चनेबल हो जाता है। आ, इरादा शायद यही रहेगा कि रुक को वापस लाकर, लेकिन अब तो भैया हाथ से बाहर निकल चुकी है बात। खैर queen takes D two check, king takes D two होने के बाद रुक की एंट्री होती है, वो भी एक चेक के साथ। किंग गया ई थ्री स्क्वायर पर। आप लो इस बिशप को, मेरे पास काफ़ी मटेरियल है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये भी थोड़ा क्वेश्चन हो जाता है, वैसे क्वेश्चनेबल है वैसे ये चीज़। खैर रुक टेक्स सी टू और फ्रेंड्स रुक टेक्स सी टू किया गया तो सही यहाँ पर, लेकिन प्रॉब्लम है Praggnanandhaa के साथ कि वो यहाँ अपने किंग को लाइट स्क्वायर्स पर नहीं ला सकते, अदरवाइज चेक देकर यहाँ एक्शंस डाउन हो जाएंगे और उल्टा ब्लैक का एक रुक ऐसे स्क्वायर पर पहुंच चुका है जो प्रॉब्लम्स क्रिएट करने के लिए काफ़ी है। यहाँ इस पॉइंट पर रुक टेक्स ई फाइव, हाँ ये किया जा सकता था, बेस्ट ऑप्शन थी, अपना रुक भी बच जाता, पॉन भी मिल जाता, और ये पॉन कहाँ जाने वाला, कहीं नहीं जाता। क्या कर लेंगे ज़्यादा से ज़्यादा किंग मूव कर लेते हैं ताकि ये रुक के सामने ना लगे, तो उसके बाद क्या करेंगे, रुक को एक कदम और पीछे कर लो, कहाँ जाना है इसको, किंग एफ फोर कर लो। खैर चलते हैं गेम पर। यहाँ rook at H goes to H eight और फ्रेंड्स Praggnanandhaa ने आखिर ये क्या किया है, ये है गेम का ब्लंडर। वाकई में Praggnanandhaa जब सोच रहे होंगे यार ये मैंने क्यों चल दिया, ब्लिट्स गेम थी, पता नहीं क्या था ये, कितनी जल्दबाजी का मूव है। उन्हें लगा कि यार मटेरियल मिल रहा है ले लो, लेकिन प्रॉब्लम तो इस पॉन के साथ है, इसे कैसे रोकोगे? नाइट मैन्यूवर इतनी देर में तो भाग जाएगा यहाँ से निकल करके। बिशप आया ई सिक्स स्क्वायर पर, फ्रेंड्स गेम उनके हाथ से जा चुकी थी। रुक टेक्स ई सिक्स करेंगे तो रुक टेक्स एच एट हो जाएगा और यहाँ उनके कभी भी कुछ भी नहीं किया जा सकता।
खैर, यहाँ रुक टेक्स एट किया गया, लेकिन फाइनल मूव था Richard Rapport का जी टू। फ्रेंड्स, जीती हुई गेम अपने हाथ से कैसे हारी जाती है ये यहाँ नजर आता है। यहाँ पर ये बिशप आखिरकार अब समझ में आता है कि ई सिक्स स्क्वायर पर क्यों आया, क्योंकि यहाँ चेक देकर आप इस पॉन को नहीं ले पाएंगे। वेल फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छी गेम थी, मुझे उम्मीद है आप सभी लोगों को भी ये गेम जरूर पसंद आई होगी। तो आप लोग वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे यूट्यूब चैनल Chess Guru को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें। आपके कमेंट्स का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching, bye for now.